एक बार अमेरिका में क्रिमिनल को फांसी की सजा सुनाई गए जब साइंटिस्ट ने अकबारों में पढ़ा तो उसे मिलने के लिए पहुचे परमीशन ली गई और उसे ये बताया गया कि आपको फांसी की सजा नहीं बलकि आपको कोफरा से डस्वाया जाएगा वो पूरी रात परेशान रहा सुभै सजा का वक्त था उसे एक रूम में ले जाया गया रूम में ले जा करके एक चेर पर बैठाया गया उसकी आँखों पर काली पट्टी मान दे गई उसे लगा कि आप साइंटिस्ट उसके पास आएंगे और कोबरा से डसवाएंगे साइंटिस्ट उसके पास आए लेकिन उसे कोबरा से नहीं डसवाया बलकि दो छोटी छोटी सेफटी पिंच वोई कुछ सेकिंड्स में ही उस बंदे की मोत हो गई जब पोस्ट माटम हुआ तो पता चला कि उसकी बोडी में उतना जहर था जितना एक कोबरा के काटने पर होता है अब आप सोचेंगे कि उस बंदे की बोडी में इतना जहर कहां से आया उसके थोट से वो इतना जादा नेगिटिव सोचने लगा था कि उसे लगा कि उसे कोबरा ने काट लिया है और उसकी बोड़ी ने वो जहर खुद ही पैदा कर दिया ये चोटी सी कहानी बताती है कि आपके थोट्स का पोजिटिव होना बहुत ज़रूरी है इसलिए जब भी सोचिए पोजिटिव सोचिए